हैलो गाईज वेलकम टू माई चानल मेरे अपका स्वागत हैं दोस्तों आज की ओडे में में हम इंस्टाल करने वाले है yह्य की है अब देख सकते हैं यहाइफ है तो हम इन रैम्स को इंस्टाल करने वाले मैणूड तुंड गें और यहाँ पर एक है super speed ring अगर आपको अपनी car की speed test करने हैं तो आप यह super speed ring यूज़ कर सकते हो यह भी menu trainer के help से install होगा तो देखिए यह बहुत बड़ा road मिलेगा आपको हम यह double mega RAM भी install करने वाले हैं यह जो 4 maps है यह menu trainer से install होने वाले हैं इसलिए मैं 4 को भी install करने वाला हो यहाँ पर और यह है airport triple looping menu तो यह भी menu trainer से ही install होने वाला है तो चलिए देखते हैं क्या process है इन RAM को install करने के लिए तो यह है installation के steps अगर आपको ऐसे RAM install करने हैं तो आपको क्या requirements लगेंगे तो आप देख सकते हैं हमें step 1 और step 2 में install करना यहाँ पर तो step 1 में हमें install करना है script hook v script hook v.net menu trainer एक menu trainer लगेगा क्योंकि हम लोग menu trainer से ही इन maps को load करने वाले हैं और हमें लगेगा native UI और एक scripts का folder हमें create करना है तो अगर यह आप 5 वी चीज़े install करेंगे तो यह mod सही तरह की से work करेंगा लेकिन अगर आप modding कर रहे हो तो आपको यह सारी चीज़े बहुत जरूरी है install करने के लिए क्योंकि आपको open IV भी लगेगा और एक mods का folder भी create करना पड़ेगा अगर आप modding कर रहे हो आप modding करते हो तो हमें डाउअअट करना है यहां पर और यह भी हम डाउअडूड करेंगे हां से और यह भी हम डाउअट करेंगे कि कि रहा airport triple looping menu यहां से हम ये भी डाउनलोड कर लेंगे थो गईज हमारी ये esto चुके download मैं कहना चाहाँए क्या हमारे जो downloaded mods की file है वो rar भी होती है या फिर zip file भी होती है तो zip file को हमें unzip करने के लिए seven zip भी use होता है और यह जो हमारी rar file है उसके लिए हम winrar use कर सकते हो तो मैं winrar और seven zip यह दोनों use करता हूं क्योंकि आप देख सकते हैं जो हमारा super speed ring menu है यह एक zip file है तो हम seven zip use कर सकते हैं इसे unzip करने क तो चलिए बढ़ते हैं installation process की तरफ so guys आप right side में देख सकते हमारी open है यह mods की files यहाँ पर तो हमें यह सारी rams मिलते हैं यहाँ पर तो हमने यह 4 वी rams को download कर दिया है और left side में open है हमारी gtfi की main directory तो आप देख सकते हैं आपको main directory में आपको menu stuff folder मिलेगा जब आप menu trainer install करते तो आपको यह menu stuff करके folder create हो जाएगा यहाँ पर जाना है spooner में तो इस spooner folder में हम rams की file को करने वाले है drag and drop ताकि इन file को menu trainer की help से हम लोड करने वाले हमारी game में तो पहले हम ultra ram की file को install करने वाले हाँ पर हमें जाना है ultra ram पर आपको ultra ram.xml file मिलेगी आपको simply से drag and drop करना है हमारी menu stuff spoon folder में यहाँ पर हमने इसे कर दिया है drag and drop then हमें install करनी है super speed ring यहाँ पर guys यह आपके उपर depend करता है आप इन चारों में से कोई भी RAM को install कर सकते हो तो यह है super speed ring तो इसे भी हम drag and drop कर देंगे यहाँ थर्ड है हमारा airport triple looping तो इसे भी हम drag and drop कर देंगे fourth है हमारा double mega ram तो हम इसे भी drag and drop कर देंगे आपर तो हमारी यहाँ पर चारों भी mods की file drag and drop कर दी हमने और हमारा installation process हो चुका है done हमने menu stuff के spooner folder में इन चारों file को copy paste कर दिया है तो अभी हम जाएंगे game में और इन सारी files को करेंगे load guys मैं बात करना चाहूंगा यह सारे ram अगर आप एक साथ load करोगे तो आपकी game crash भी हो सकती है क्योंकि game में limited prophecy allowed रहते हैं तो अगर आप उससे जाधा try करोगे तो वो load नहीं होगे तो चलिए जाते है game में और हम देखेंगे इन rams को हम कैसे load कर सकते हैं हमारी game में माइकल के साथ पंगा तो यह है माइकल की car तो आभी हमें maps को load करने के लिए प्रेस करना एक दो बार तो आभी हम menu training हमारा start करेंगे यहाँ पर तो आभी हमें जाना है object spooner में आपको पता है object spooner यह नाम से हमारा folder था तो हम जाएंगे object spooner में यहाँ पर हम जाएंगे manage save files यहाँ पर आप देख सकते हो हमने जो भी 4 RAMs install किये थे वह files यहाँ पर आ गई है तो अभी हम इन्हें लोड करने वाले हैं एक के बाद एक तो हम पहले लोड करने वाले हाँ पर ultra RAM तो अभी हम जाने वाले यहाँ पर करने वाले तो यहाँ से हम करने वाले है जम और यह हम जम करने वाले हैं यहाँ से ओ और यह हमारी जम यह खतरनाक जम हमारी कि देख सकते हैं रहे हम ब्राइब से इतने दूर हमारी जम यहा पर ऐसीडी हो जा ओ भाई कार के चाले देखे चालए है क्या हो गई है ओ आपर तो आग लग गए हमारी कार को इतने उपर से गिरी है और यह सुपर स्पीड रिंग अगर आपको अपनी बाइक या कार की स्पीड टेस्ट करने है तो आपको यहाँ पर लोड करना है सुपर स्पीड रिंग तो यह बहुत बड़ी रिंग है तो हम जाएंगे यहाँ पर लोड प्लेस्मेंट में तो य यह रही super speed ring यह काफी लंबी ring है देख सकते हैं तो चलिए हमें चाहिए यहाप पर bike तो यहाप मैं bike load करने वाला हूं यहाप मेरी vehicle options में जाओंगा vehicle spawner में यहाप मोटर साइकल में मैं शोटा रो यह bike में install करने वाला हूं देखिए और मैं इसकी speed बढ़ाने वाला हूं यहाप पर ताकि हम इसकी speed test कर सकते हैं यहाप तो हम जाएंगे menu customs में यहाप आपको top speed मिलेगी तो हम top speed इसकी करने वाले है 1000 1000 और यहाप हमारा torque multiplier होगा 30 और यह भी horsepower भी होगी हमारी 30 तो हमारी बाइक यहापर ready है speed test के लिए तो देख सकते हैं आप right side में नीचे speed हमारी बाइक की लगबग 200 पार है हम यह 300 पार है 400 लो भाई 500 पार है हमारी speed 600 जबरदस और यह जबरदस speed हमारी बाइक की है कर देखियें ललों take 600 600 बाई रुष्या भाई रुँजा रुठär रुच रुच ज़ए आराम से प्राइश HOLTaltung 600 के करीब गये थे यहाँ पर अभी हम और स्पीड बढ़ाने वाली तो हम यह स्पीड को रखने वाल है यहाँ पर 2000 टॉर्क मुल्टिप्लायर हम सीधे यहाँ पर 300 कर रहे है और यह भी हमारा 300 होगा यहाँ पर तो चलिए स्टार्ट करते हैं लो भाई खतरनाक स्पीड पकड़ लिया हमने तो इसी तरह से आप भी अपनी कार या बाइक की स्पीड टेस्ट कर सकते हैं यहाँ पर देखिए 800 के पार है हमारी स्पीड 900 ओ माइगाद 900 थाउजन ओ शिट यहाँ पर थाउजन पार है हम ओ भाई जबर्दा स्पीड हमारी बाइक की ओ भाई रुख जा रुख जा रुख जा रुख जा रुख जा रुख जा तो हमने थाउजन अचीव कर ली थी यहाँ पर तो अभी हम लोड करने वाले हैं और कोई रैम तो हम F8 प्रेस करेंगे यहाँ पर जाएंगे ऑब्जेक यहाँ पर तो लोड प्लेस्मेंट करते ही यह आ गए हमारे पास तो चलिए इस रैम पर टेश करेंगे हम है और यह भाई करेंगे करेंगे और गिर गए बाई लिए एक पर तो यह करेंगे जंप यहाँ पर हम और यह जबर्दस जंप हमारी यह पर प्लेन के ऊपर से तो चलिए लोड करते हमारा फोथ राम तो हमें जाना है मेनू ट्रेनर में एफट प्रेस करके हम जाएंगे अबजेक्ट स्पूनर में मैंने से फाइल्स और यहां पर तो हम लोड करनेवाले hap 2 2 तो यह हमARया रएम और यह हमने श्पीड पकड़ते हुइं के ओ क्या जंती बहरी जबर्दस जंप ऑवर भाई यहां पर अरे भाई जम जादा ही जगही है भाई यह नीचे जाने वाले हम ओ भाई तुमने एक साथ ही दो राम पर जम करो के तो ऐसी होगा ना भाई तो हम उपर जाएंगे आगे उपर जाके ट्राइ करेंगे आराम से आराम से आराम से भाई आराम से रुको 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 अरे रुको रुको भाई गया भाई गया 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 नीचे गिरे हम चली गई भाई बाई चली गई नीचे हमारी अरे रे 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 भाई ये भी अमारे नया रैम पेग देखिये देखिए कितना बहतरी दिन राइंप हमा रहा है तो ग्राइज अगर आपको ये मेरे वीडियो पसंद दा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और हाँ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों हम ऐसी मज़ेदार वीडियो लाते रहेंगे तब तक के लिए टाटा बाई बाई